नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे YouTube के चैनल brijeshbhandari में, और जिसमें हमारी सीरीज चल रही है ek aur vartalap। और ek aur vartalap में हमारी आज की मेहमान है Laxmi_Rawat जी। Laxmi_Rawat जी उत्तराखंड की एक जानी मानी हस्ती हैं जो कि ईस्ट दिल्ली के अंदर अपना एक थिएटर ग्रुप चलाती हैं जिसका नाम है Pragya_Arts। Laxmi_Rawat जी के बारे में आपको मैं बता दूँ, ये बता दूँ कि Laxmi_Rawat जी एक उत्तराखंड का जाना माना नाम है, दिल्ली का एक जाना माना नाम है। दिल्ली दूरदर्शन के कई धारावाहिकों में काम कर चुकी हैं, कई गढ़वाली फीचर फिल्म्स में काम कर चुकी हैं और दिल्ली रंगमंच की एक जानी मानी अभिनेत्री हैं। आइए उनका मैं इस, अपने इस प्रोग्राम में स्वागत करता हूं। नमस्कार लक्ष्मी जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप मेरे इस प्रोग्राम में आई और मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद करूंगा कि आपने अपना कीमती समय मुझे दिया और मुझे पता है आप बहुत व्यस्त हैं और व्यस्तता के बावजूद आपने मुझे समय दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार। क्यों?
तो हम अपनी बातचीत की शुरुआत ऐसे करते हैं कि आपका ये जो अभिनय का सफ़र है ये कैसे शुरू हुआ, इसके बारे में हमारे दर्शकों को अगर आप कुछ बताएं तो।
अभिनय का अगर मैं सफ़र शुरू होने की बात करूँ तो मेरे जो पिताजी थे वो बहुत सामाजिक व्यक्ति थे। उनको बहुत शौक़ था सांस्कृतिक गतिविधियों में जुड़ने का। वो तो बचपन से मैंने उनको देखा है। वो काफ़ी सालों तक प्रेमनगर एक आपने सफदरजंग के आसपास एक जगह है प्रेमनगर, तो वो पैदाइश मेरी वहीं की है।
दिल्ली में प्रेम नगर, हाँ।
तो मैंने वो वहाँ के प्रधान रहे कई सालों तक। तो वो बड़ा कृष्ण लीला, राम लीला, इस तरीके के बहुत वो करवाते थे।
हम्म, हम्म,
तो उनके साथ साथ मैं भी उस जगह पर जाती थी, तो मुझे भी बड़ा धीरे धीरे शौक़ वहाँ से चढ़ना शुरू हुआ। लेकिन मैंने स्टेज पे पहाड़ी डांस वगैरह तो मैं खूब करती थी। अप, मेरा अपना एक ग्रुप हुआ करता था शिवालिक कला केंद्र, मैं उस और किसी के साथ नहीं जाती थी।
हम्म, हम्म, हम्म,
आ, लेकिन एक्टिंग जब मैं पहली बार जो मैंने प्रॉपर एक रंगमंच को ज्वाइन करा, वो मैंने 1990 में मैंने उत्तराखंडी प्ले नाटक किया था अदालत।
हम्म।
उसके बाद मैंने खिचड़ खयूं की सी किया और उन नाटकों से करने का मुझे ये हुआ कि मैंने उत्तराखंडी भाषा भी सीखनी शुरू की। उसके बाद मेरी शादी हो गई, शादी के बाद मैंने मेरे दो बच्चे हो गए और उसके बाद मैं वापस Shri Ram Center for Performing Art में मैंने ज्वाइन किया। वहाँ पे मैंने दो साल का कोर्स किया।
कोर्स क्या?
अपनी नौकरी के साथ साथ मैं इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर आता है, उसमें जॉब करती हूँ। और उसके साथ साथ मैंने पार्ट टाइम ये इवनिंग क्लासेस में दो साल का कोर्स किया। और वो दो साल का कोर्स करने के बाद तो फिर मेरी नाटक और रंगमंच जो है वो शुरू हो गया।
शुरू हो तो मैम आपसे मैं यहाँ पे ये सवाल पूछूँगा कि जब आप जैसे सबसे पहले आपने आप बोलते कि आपने पहाड़ी गानों पे डांस करा या पहाड़ी आपने जो फादर ने जहाँ स्टेज पे आपको ले गया आपने वहाँ पे परफॉर्म करा तो उसके बाद और फिर आपने एक्टिंग में आप बोलते हो कि आपने एक्टिंग बाद में शादी के बाद शुरू करी तो फिर उसके बाद ये आपका जो सफ़र है ये फ़िल्मों तक कैसे पहुँचा? आप फ़िल्मों तक या दूरदर्शन तक कैसे पहुँचे?
हाँ वो है जब मैंने अपनी जब मैं दो साल का कोर्स कर रही थी तो उस वक्त पहले साल में एक नाटक किया जाता था कोर्स के तहत और दूसरे साल में तीन नाटक होते थे।
वो बड़ा ही हम्म हम्म हम्म, तीन नाटक।
उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार के का मेरा बैच था।
हम्म।
तो जब पहले साल जब नाटक की शुरुआत हुई साल के अंत में जब नाटक शुरू हुआ तो मुझे उसमें मेन करेक्टर का मेन रोल मिला। और जब वो प्ले में परफॉर्म कर रही थी तो उस वक्त दर्शक दीर्घा में जो हैं दो तीन ऐसे लोग बैठे थे जो कि मीडिया से जुड़े हुए थे।
हम्म हम्म,
उसमें मेरा जो करेक्टर था उसको देखकर वो लोग इतने ज़्यादा प्रभावित हुए कि बाहर आने के बाद उन्होंने मुझे वहीं पर ऑफ़र दे दिया कि हमारी एक Urdu Zee TV Urdu channel के लिए एक सीरियल तैयार हो रहा है, एक नज़र की तमन्ना।
एक नज़र की तमन्ना।
एक नज़र की तमन्ना तो उसके लिए आप अपना ऑडिशन देने के लिए आइए। और उससे पहले मैंने कभी किया नहीं था इसमें काम, लेकिन मैं बहुत एक्साइटेड हो गई कि पहली बार मैं प्रोफेशनली मंच पे चली और उसी में ही मुझे ये काम मिल गया। मैं वहाँ गई और उन्होंने मुझे रोल ऑफ़र किया। उसकी करीब मैंने 135 एपिसोड में मैंने काम किया और उन्हीं के साथ साथ फिर मैं उनकी एक नज़र की तमन्ना, तुम्हारा इंतज़ार है, ऐसे एपिसोड बन अलग अलग सीरियल बने और मैं सब में हिस्सा रही।
एपिसोड्स चलते रहे।
उसके एक टाइम ऐसा आया कि मेरे बच्चे अब बड़े होने लग गए थे, मदर इन लॉ की तबीयत ख़राब रहने लग गई थी, तो मुझे लगा कि अब मुझे पूरा वक्त जो है घर को देना होगा।
हम्म हम्म
इन्हीं सब के दौरान के बीच में मैंने दूरदर्शन के आकाशवाणी के भी मैं गई और वहाँ पे मैं सेलेक्ट हुई।
हम्म
तो रात को एक प्रोग्राम आता था गीतों का ग्यारह बजे के आसपास, उसके लिए मैंने काम किया। फिर मैं दूरदर्शन के साथ भी उसी दौरान जुड़ी, मैंने उसमें काम किया।
हम्म
फिर बच्चों को लेकर जब उनकी एक लगा कि अब ये बड़े हो रहे हैं और मुझे पूरा वक्त उनको देना होगा नौकरी के साथ साथ, तो मैं बिल्कुल कट गई थिएटर से।
थिएटर से मतलब एक्टिंग से अभिनय से।
मतलब मैंने सब कुछ बंद कर दिया।
हम्म हम्म
और 2012 में जब उत्तराखंड आपदा आई, जब केदारनाथ आपदा आई, तो उस वक्त मैं उत्तराखंड के लोगों से जुड़ी, जो ये मदद कर रहे थे गढ़वाल भवन में जब ये मदद का काम चल रहा था, तो उस दौरान मैं उनसे मिली और उस टीम के साथ मैं उत्तराखंड भी गई।
हम्म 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 हम्म
केदार घाटी में मैं वहाँ रही, 40-50 लोगों की एक टीम गई थी, मैं भी उसमें थी और हम वहाँ रहे, हमने वहाँ पे मदद पहुँचाई लोगों तक।
हम्म हम्म हम्म
और जब मैं वहाँ से वापस आई तो मैं फिर एक बार होता है ना, घर से बाहर निकल निकली नौकरी के अलावा, तो मैंने फिर मुझे लगा कि अब मुझे दोबारा शुरू करना होगा, बच्चे भी बड़े हो चुके हैं।
हम्म
तो मैंने एक नाट एक उसी दौरान जो है निर्भया केस शुरू हुआ और वो इतना उसके ऊपर एक आर्टिकल मुझे पढ़ने को मिला दो पेज का, बहन मैं शर्मिंदा हूँ।
हम्म हम्म।
तो मैंने उसके आर्टिकल लिखने वाले के बारे में जानकारी पता करी तो अरण्य रंजन नाम से एक थे और वो पहाड़ के थे, टिहरी के, और उन्होंने वो दो पेज का आर्टिकल लिखा था।
हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन मुझे वो कहीं ना कहीं अंदर कई दिनों तक चलता रहा कि क्यों ना मैं इस पर अब वापसी करती हूँ और नाटक में सबसे पहले इसी पे करती हूँ, क्योंकि एक रंगकर्मी होने के का सबसे एक दायित्व होता है कि आपको समाज के लिए भी कंटिन्यू कुछ ना कुछ करना होगा, तभी आप रंगकर्मी कहलाएंगे।
हम्म। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल श्योर। हम्म।
तो मुझे लगा कि मैं अपनी सेकेंड इवनिंग इनिंग जो है इसी से शुरू करूँगी और मैंने उनको ढूंढा फेसबुक के माध्यम से, वो मुझे मिले सोशल मीडिया में, मैंने उनसे परमिशन ली, उन्होंने मेरा प्रोफाइल चेक किया और उसके बाद उन्होंने बोला दीदी आज से ये आर्टिकल आपका है, आप इसके साथ जो मर्जी कुछ करिए।
हम्म हम्म,
फिर मैंने उसमें अपने एक नाटक तैयार किया कि मैं औरत हूँ, और उसके ऊपर मैंने अपना एक 45 मिनट का नाटक तैयार किया। और वो नाटक एक मतलब शुरुआत हुई थी, लेकिन वो इतना पॉपुलर हुआ कि उसके हंड्रेड से ज़्यादा शो हुए और उसको मैंने दिल्ली से बाहर भी बहुत किया। और उसके साथ मेरी कई यादें जुड़ी हैं, क्योंकि मैंने उसको जहाँ भी जाके किया मुझे अलग अलग सिचुएशन से गुजरना पड़ा। वो बहुत पॉपुलर हुआ, उसको लोगों ने बहुत पसंद किया। तो बस उसके बाद मैं वापस जब आप मंच पे आने लग गए कभी ना, तो उसका एक अलग ही नशा होता है, फिर वो आपसे नहीं छूटता।
नशा होता है। हम्म।
तो फिर मैंने कई नाटक करती चली गई और नाटकों के दौरान ही कुछ बच्चों ने मुझसे कहा कि मैम आप तो एज ए एक्टर जुड़ती हैं और आप खुद क्यों नहीं सिखाना शुरू कर रही हैं हमारे को, हमें आपसे सीखना है।
हम्म।
तो फिर मैंने शाम को अपना एक धीरे धीरे शुरू किया और उसके बाद जो मैंने Pragya_Arts 2002 में शुरू किया था, उसकी फिर ये आज यहाँ तक पहुँच चुका है।
हम्म। अच्छा, बीच में आपने दस साल उसमें काम नहीं करा? दो दो हज़ार
आ, मैंने आ, नहीं, उसके मतलब करीब पाँच छः साल, क्योंकि 2000 में मैं पास आउट हुई, उसके बाद तो मैं 2005-6 तक तो मैं करती चली गई, फिर मैं बीच में बिल्कुल गायब हो गई पाँच छः साल, और 2012 से जो है मैंने वापस हाँ जी प्रज्ञा को दोबारा शुरुआत की और फिर तो लगातार कर ही रही हूँ।
आपने काम नहीं किया था। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, Pragya_Arts को दोबारा स्टार्ट कर लिया। अच्छा, मैं आपसे यहाँ पे सवाल ये पूछूंगा कि जब आप आ, थिएटर भी कर रही थी और फिल्में भी कर रही थी, नाटक भी, मतलब आपका स्टेज भी चल रहा था, ये सब चीज़ें जो हो रही थी, तो उस टाइम पे आपको, और आप एक हाउस वाइफ हाउस वाइफ भी आप कह सकते हो कि आप घर का भी पूरा ख्याल रखती हैं, जॉब भी करती हैं, तो इन सारी चीज़ों का समन्वय कैसे होता है?
देखिए, अगर आपको कुछ पाना है तो कहते हैं ना, बिना कुछ खोए आप कुछ नया नहीं पा सकते। कुछ पाने के लिए आपको कुछ छोड़ना होता है, मेहनत तो करनी पड़ेगी। और यही मैं अपने बच्चे स्टूडेंट्स को भी बोलती हूँ कि अगर आपको कुछ अचीव करना है तो भागना दौड़ना पड़ेगा, उसमें कोई आपकी मदद नहीं कर सकता।
हम्म।
मगर मैं अपने आप को लकी मानती हूँ, मुझे लाइफ पार्टनर जो हैं वो अच्छे मिले, उन्होंने पूरा सपोर्ट किया।
और क्योंकि अगर आपकी फैमिली आपके पीछे खड़ी है तो आप बहुत
हम्म हम्म, दूर तक जा सकते हैं।
अपनी उसको बहुत जल्दी मंजिल को पाते हैं।
हम्म।
और उसी का वो था कि मैं सुबह घर का सारा काम करने के बाद ऑफिस आती थी और फिर शाम को मैं वहाँ से श्रीराम सेंटर भागती थी या रिहर्स शूटिंग्स में जाती थी।
हम्म।
तो जब मैं दिल्ली में शूट कर रही होती थी तो हस्बैंड का ये होता था कि लेने मैं आऊँगा, चाहे रात के दो बजे चाहे तीन बजे।
हम्म।
फिर घर आना, बिना सोए पहले बच्चों का होमवर्क रात का चेक करना, रात को ही उनके साथ काम करना, उनके कपड़े प्रेस करके रखना, सुबह नाश्ता बनाना और फिर वापस शूट में भाग जाना।
हम्म। हम्म।
मुझे याद है मेरी शूटिंग मेहरौली में होती थी, वहाँ पे फार्म हाउसेज़ हैं, वहाँ पे शूट होता था और मैं ऑफिस से वहाँ जाती थी और उसके बाद मैं वहाँ से दो दो बजे मेरा पैकअप होता था और सुबह आठ बजे मेरा फिर कॉल टाइम होता था आ, शूट का।
हम्म। ऑफिस का। अच्छा।
तो उसके बाद फिर मैं बारह बजे तक वो करती थी। फिर मैं ऑफिस में मैनेज करती थी कि आपको जितना काम करवाना है मुझसे इस दौरान करवा लीजिए, फिर मुझे इतने बजे छोड़ देना। पर यह था कि जब आप, आप अपनी ड्यूटी को चाहे जितनी मर्जी, आप खाना चाहे देर से खा लें, लेकिन आप अपना काम पूरा कर लें, तो सब आपके सपोर्ट के लिए आ जाते हैं। जब उनको लगता है ना कि यार ये इतनी मेहनत कर रहे हैं तो अगर ये कल को कुछ बनते हैं तो उसमें हमारा भी कहीं ना कहीं सहयोग रहेगा, ये भी याद करेंगी, तो सबने मुझे सहयोग दिया।
सहयोग रहेगा।
मतलब मुझे ऑफिस से भी सहयोग मिला, मुझे हस्बैंड से भी सहयोग मिला और फिर बच्चे बड़े होने लगे तो मुझे उनसे भी सहयोग मिला। तो उन्होंने भी मतलब ये नहीं करा कि अगर माँ रात को लेट आ रही है तो हमारे को भूख लग रही है, हमें खाना चाहिए। उनको भी ये था कि जब आप आएंगे हम तभी, हाँ शिकायत नहीं करी, सपोर्ट किया।
शिकायत नहीं करेंगे।
और आज भी सपोर्ट पूरी फैमिली कर ही रही है। मेरी खुद की बेटी भी इसी लाइन में आ गई हैं, वो भी थिएटर है, उन्होंने अभी एम ए थिएटर किया है। तो हस्बैंड आज भी उसी तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं। आज भी मैं लेट हो जाती हूँ और अब तो इतना सपोर्ट बढ़ गया कि अगर मैं लेट हो जाऊँ तो वो खाने का इंतज़ाम खुद कर देते हैं। तो जब तक ये सारी चीज़ें होती हैं तो आपको बहुत ज़रूरी है।
फैमिली का सपोर्ट मेन होता है, फैमिली का सपोर्ट अगर आपके साथ है।
तो मुझे दोस्तों से, परिवार से, ऑफिस से, हर जगह से सब वो मुझे।
जी। अच्छा वो लक्ष्मी जी, मैं आपसे यहाँ पर ये सवाल पूछूंगा कि आपने एड्स में भी काम करा है, तो वो कुछ एड्स अगर हमारे दर्शकों को बताएंगे जो आप बता।
हम्म। अभी जो मेरी रिसेंटली आई है और जो बहुत पॉपुलर भी हुई और मतलब इंडिया में नहीं, वो इंटरनेशनल लेवल में, यहाँ तक कि हमें पता चला कि एफटीआई में भी उस ऐड को लेकर कैमरा एंगल पढ़ाने की कोशिश की जा रही है। और मैंने तो यूट्यूब में देखा कि पाकिस्तान और वो पता नहीं कहाँ कहाँ के लोग उसके ऊपर बात कर रहे हैं। तो उसमें मेरे लिए सबसे बड़ा अचीवमेंट था कि मैंने उसमें एक बहुत ही सीनियर डायरेक्टर के साथ काम करने का मौका मिला और वो Dove की ऐड है और Dove आपको पता है इंटरनेशनल वो है तो, और वो कई भाषाओं में बना है, सिर्फ Hindi नहीं, Hindi, इंग्लिश, तमिल, तेलुगु, केरल, पंजाबी, मराठी, हर भाषा में वो ऐड है।
इंटरनेशनल शो का ब्रांड है। रीजनल जितनी
हाँ, जितनी भी रीजनल भाषा है, क्योंकि वो जहाँ भी चला, उर्दू हर जहाँ भी चला वो अपनी रीजनल उसमें देखेंगे उसको।
हाँ। रीजनल लैंग्वेज में चला, हाँ।
और अगर आप कोई भी फिल्म देख रहे हैं तो उसके बीच में उसकी ऐड आ रही है, तो वो बहुत फेमस हुआ, करोड़ों लोगों ने उसको देख लिया है। और उस ऐड की खूबसूरती ये थी कि उसमें पांच अलग-अलग लड़कियों की ओरिजिनल स्टोरीज़ को दिखाया गया है।
हम्म।
और आज आपको पत, मैं कहूँगी कि वो पांच लड़कियों की नहीं बल्कि वो हर लड़की की कहानी है, क्योंकि जब आप शादी का वक्त आता है तो हर लड़की को एक जगह पर जो है अपने आप को एक शौक कर एक होता है जिसमें आपको दिखाना होता है कि मैं बहुत बेहतरीन हूँ और अगर मैं आपके घर की बहू बनती हूँ या आपकी पत्नी बनती हूँ तो आप नसीब वाले हैं। देखिए मुझे खाना बनाना भी आता है, देखिए मैं खूबसूरत भी हूँ, देखिए मेरे को गाना भी आता है, मैं बेहतरीन चाल भी चलती हूँ। तो उस हाँ आपको अपने आप को मतलब एक शो आप एक उसमें लगती हैं जैसे आपका एक हाँ आप बेच रहे हो अपने आप को मतलब आपको देखने के लिए लोग आए हुए हैं, बोली लगाएंगे कि ओहो आपकी ये चीज़ अच्छी है, अच्छा नाचती हो, अच्छा गाती हो।
सब कुछ शो ऑफ करना पड़ता है। सेल्समैन और अपने आप को बेच रहे हो।
तो उसके ऊपर वो ऐड बनाई है और उसमें इंडिया की पांच अलग अलग स्टेट से लड़कियों की कहानियाँ उठाई हैं। किसी की बिटिया छोटी थी तो उसको किस तरीके से डायलॉग सुनने का मिला, कोई लड़की काली है तो उसको किस तरीके से, लड़का चाहे जैसा मर्जी हो लेकिन वो सामने बैठी लड़की को कि ओहो ये तो गोरी दिखती थी, ये काली फ़ोटो में तो गोरी थी, वो खुद को नहीं देख रहा वो खुद क्या है।
हम्म। हम्म
तो ये सारी चीज़ों के ऊपर वो ऐड बनी और बेहतरीन ऐड ऐड है। अगर आप उसको देखेंगे तो मुझे लगता है कोई भी लड़की उसको देखेगी तो उसको वो लगेगा कि ये हाँ मेरी कहानी है।
कनेक्ट करेगी अपने आप को।
कोई भी माँ बाप बेटी के देखेंगे तो उन्हें लगेगा कि हमें इस दौर से हम भी गुज़रे हैं या आने वाले कल में हम भी इस दौर से गुज़रेंगे। और लड़कों के लिए है कि कभी बिल्कुल, और लड़कों के लिए है कि अगर वो नहीं गुज़रे इस दौर से तो उनके लिए एक वो है कि ऐसा मत करना, बस।
पर इन कनेक्ट करेगा अपने आप को अपने आप से। ऐसा मत करना। लक्ष्मी जी, यहाँ पर मैं आपसे एक सवाल ये पूछूंगा कि आ, आपने उत्तराखंड से शुरुआत करी थी, उत्तराखंड से अपने इस सफ़र की शुरुआत उत्तराखंड के कार्यक्रमों से करी थी और आगे भी आपने उत्तराखंड के बहुत कार्यक्रम करे उसके बावजूद भी। तो यहाँ पर मैं आपसे ये सवाल ये पूछूंगा कि अब आप उत्तराखंड के लिए क्या कर रही हैं और क्या-क्या आगे फ्यूचर में क्या सोचती हैं करने के लिए?
देखिए, उत्तराखंड के लिए तो मेरा एक अपना वो चल रहा है, मैंने कई सारे प्रोग्राम तैयार किए हुए हैं। मैं Pragya arts theatre award पाटा पिछले तीन चार सालों से कर रही हूँ। कोरोना की वजह से अभी दो साल का पेंडिंग है। उसमें मैं उत्तराखंड के थिएटर से जुड़े हुए लोगों को Pragya_Arts जो है सम्मानित करता है, क्योंकि मुझे लगता है कि उत्तराखंड के थिएटर और फिल्मों में अभी बहुत कुछ करना बाकी है, अभी तो शुरुआत भी ढंग से नहीं हो पाई है।
हम्म।
तो जब तक हम उस क्षेत्र में काम करने वाले लोगों को ये महसूस नहीं करवाएंगे कि आप बेहतर हैं और आप बेहतरीन कर रहे हैं, तो उनको आगे आगे करते रहने के लिए क्या वो मिलेगा? नहीं तो छोड़ देंगे कि यहाँ पे ना तो पैसा है और ना ही सम्मान है, तो फिर किस लिए करना है हमने।
हम्म।
तो इसलिए हम Pragya_Arts theatre theatre award के ज़रिए उनको सम्मानित करते हैं। उसके अलावा मैं थिएटर विद नेचर एक आ, मेरा एक प्रोजेक्ट है जिसमें मैं पहाड़ों के रिमोट एरियाज़ में जाती हूँ और Pragya_Arts के जो स्टूडेंट हैं, सीनियर स्टूडेंट, और वो गढ़वा पहाड़ी नहीं होते ना गढ़वाली होते हैं ना कुमाऊनी होते हैं, कोई एक आध उनमें से होगा, कोई हरियाणा का होगा, कोई राजस्थान का, कोई बिहार का, अलग अलग भाषा के स्टूडेंट हैं, लेकिन वो उत्तराखंड के गाँव में जाकर रहते हैं वहाँ हम पंद्रह दिन, बीस दिन इस तरीके से हम वहाँ पे क्लासेस लगाते हैं और वहाँ के रीजनल बच्चों को, वहाँ के स्कूलों के बच्चों को इनवाइट करते हैं।
हम्म। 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 जो रॉ टैलेंट है बिल्कुल।
रॉ टैलेंट, उनके साथ हम आ, काम करते हैं, हम उनके साथ हम वॉइस पे काम करते हैं, हम एक्टिंग पे काम करते हैं, वो डांस का उनको शौक़ है उसको आगे बढ़ाते हैं, म्यूज़िक पे काम करते हैं, उनकी राइटिंग को ठीक करवाते हैं। उनमें से बहुत से ऐसे होते हैं जो कहते हैं हमें लिखने का शौक़ है, हम गीत लिखना चाहते हैं, कविता लिखना चाहते हैं, तो उनको हम ठीक करवाते हैं।
हम्म।
और अब तक हम कम से कम चार पाँच सालों से इसको लगातार कर रहे हैं और कम से कम पाँच सौ छः सौ बच्चों के साथ काम कर चुके हैं।
हम्म।
और उसके अलावा उत्तराखंड के मेरे को एक था कि मैं उत्तराखंड के नाट उत्तराखंड की कहानियों को अभी तक दिल्ली या शहरों के लोगों ने नहीं जाना, जबकि बाकी राज्यों की कहानियों को ज़्यादा लोग जानते हैं।
नहीं जाना। ज़्यादा लोग जानते
तो मुझे ये था कि मैं उत्तराखंड की जो समस्याएँ मैं वहाँ के लोगों के बारे में, वहाँ के अच्छे नाटकों को मैं दिल्ली के लोगों को दिखाऊँ और भाषा में हिंदी रखूँ, लेकिन मेरा जो म्यूज़िक है और जो उसका पूरा संस्कृत सांस्कृतिक उसका वो होगा, बैकग्राउंड होगा, वो सारा उत्तराखंडी रहेगा।
बैकग्राउंड जो है पूरा।
तो उसमें मैंने जीतू बगड़वाल नाटक किया, उसमें मैंने चल अब लौट चलें किया जो कि माइग्रेशन के ऊपर था।
के ऊपर होगा।
उसमें मैंने आ, आ, मैंने कै जावा भेंट आखिर किया। कै जावा भेंट आखिर में जो उत्तराखंड में रह गए लोग हैं उनकी मानसिक स्थिति के ऊपर है, और आप लौट चले में जो शहरों में रहने वाले उत्तराखंड के लोग हैं उनकी मानसिक स्थिति और उनकी फैमिली की क्या हालत है, उनके बच्चों की क्या सोच है, वो खुद क्या सोचते हैं, उसके ऊपर था।
उनकी मेंटल स्टेट है।
वो नाटक भी मेरा बहुत पसंद किया गया और उसको मैंने कई फेस्टिवल्स में लगाया। उसके बाद मैंने तीलू रौतेली मेरा सबसे बड़ा वो रहा नाटक रहा, जिसमें मैंने उत्तराखंड की तीलू रौतेली करते हुए मुझे ये था कि मैं अब शुरुआत करती हूँ शौर्य गाथा उत्तराखंड की। मैंने एक अलग प्रपोज़ल अपना तैयार किया जिसके तहत मैंने तीलू रौतेली किया।
हम्म हम्म
वो पूरा मार्शल आर्ट फॉर्म में था, उसमें ओरिजिनल फाइट स्टेज पर की गई और उसमें मैंने नॉर्थ ईस्ट से बेतें मंगवाई जो कि तलवारों की जगह बेतों से काम लिया गया।
हम्म हम्म
और उसमें बच्चों ने करीब दो महीने तक सारे जितने भी स्टूडेंट थे सबने पहले मार्शल आर्ट सीखी, उसके बाद उन्होंने उस पर प्ले पे काम किया।
हम्म हम्म
उसमें मैंने करीब मेरा दो घंटे का नाटक था और वो नाटक पे एक ही शो हुआ था और उस दिन ये हालत थी कि कम से कम मेरे सौ डेढ़ सौ दर्शक जो है बाहर रह गए, उनको जगह ही नहीं मिल पाई, इतना बुरा हो, मतलब इतनी भीड़ आ गई थी।
हम्म हम्म
और मुझे लगता है मेरे लिए बहुत बुरा है क्योंकि जब दर्शक आपके वापस चले जाते हैं तो ये आपके लिए बहुत बुरा वो होता है।
हम्म
लेकिन उस नाटक को देखने के बाद जो है उसी साल जब उत्तराखंड दिवस मनाया गया तो सीएम साहब, उत्तराखंड सीएम ने उसको देहरादून बुलाया और हमने जवानों के लिए उस नाटक को किया देहरादून में।
हम्म हम्म
उसके बाद हमने अल्मोड़ा में उसका दूसरा शो किया। उसके बाद उसको उसी नाटक को जो है दिल्ली के बेस्ट दस नाटकों में चुना गया और दिल्ली सरकार ने उसको यहाँ दिल्ली में फिर करवाया।
हम्म।
तो हमारे लिए वो फिर उसके बाद मैं उसको पिथौरागढ़ लेके गई, वहाँ पे नाट्य फेस्टिवल हुआ और उसमें मैंने उसको किया। और मुझे ये था कि कत्यूर और तीलू जो है, तीलू गढ़वाल की थी और कत्यूर कुमाऊं के थे, तो पता नहीं कुमाऊं के लोग इसको किस नज़रिए से देखेंगे।
हम्म कत्यूर कुमाऊं के थे हाँ। क्या से देखेंगे।
तो जब मैं अल्मोड़ा भी गई थी, बहुत डरी हुई थी कि कहीं उनको लगे कि, क्योंकि कई अल्मोड़ा में खासकर कत्यूर जो है वहाँ के कईयों के ईष्ट देव हैं, लेकिन लोगों ने उसको बड़ा शांति से देखा।
डरी हुई हम्म हम्म
और पिथौरागढ़ में तो हालत ये थी कि पंद्रह सौ की भीड़ थी और लोग मतलब जगह नहीं दे रहे थे आगे जाने के लिए, दूसरे उनके सरों से टाप कर आगे आ रहे थे कि नहीं नहीं हमको ये नहीं छोड़ना नाटक। लोगों ने इतना उत्साह दिखाया और उसको वहाँ के चैनल ने लाइव लोगों को दिखाया।
हम्म हम्म
और सीएम साहब ने जब दूरदर्शन में हुआ तो अपने मोबाइल से उसका लाइव टेलीकास्ट त्रिवेंद्र जी के मोबाइल से हुआ, जिसे पंद्रह हज़ार के करीब लोगों ने एक टाइम पे देखा। तो मेरे लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट था कि आपको एक मुख्यमंत्री जो है अपने मोबाइल से, पर्सनल मोबाइल से लाइव लोगों को दिखा रहे हैं कि देखिए क्या नाटक हो रहा है।
सही आपको।
और उसी के तहत जो है मैंने कैलेंडर भी इस साल निकाला और 500 कैलेंडर बनाए थे। मैंने एक एक्सपीरियंस लिया कि करती हूँ शुरू, लेकिन वो इतना फेमस हुआ, लोगों ने उसको इतना पसंद किया। वो उत्तराखंड शौर्य गाथा पर ही था और उसमें मेरे Pragya_Arts के ही स्टूडेंट उसके मॉडल बने और मैंने यहीं स्टूडियो में उसकी पूरी फ़ोटोग्राफी करवाई।
हम्म
अब आने वाले कल में मैं उत्तराखंड में तेलु को लेकर एक काफ़ी बड़ा शो करने का, लेकिन कोरोना की वजह से रुक गया।
सब चीज़ें रुकी हुई हैं।
लेकिन मुझे है कि जैसे सब कुछ ठीक होगा मैं उसको शुरू करूँगी और उस पर काम करूँगी। अभी मेरा, क्योंकि कुछ व्यवस्थाएँ व्यस्त भी बहुत हो गई थी। अभी मेरा अमेज़ॉन प्राइम में एक हश हश करके वेब सीरीज़ आने वाली है, उसमें भी मैं एक किरदार में नज़र आऊँगी। और अभी उत्तराखंड के एक टूरिज़्म की एक ऐड आने वाली है काफ़ी अच्छी, उस पर भी मैं आप लोगों को दिखाई दूँगी।
हम्म हम्म
तो मैंने बिल्कुल मीडिया छोड़ा हुआ था, मैं सिर्फ थिएटर कर रही थी, लेकिन 2021 से मैंने कहा कि मैं वापसी करती हूँ।
हम्म।
और जैसे ही मैंने वापसी करी तो Dove की ऐड और अमेज़ॉन और अब ये उत्तराखंड टूरिज़्म, तो अब शुरुआत है।
मीडिया में
देखिए अब ये कोरोना से कुछ वक्त हटेगा तो फिर से काम करने का मौका मिलेगा।
तो दर्शकों, ये थी Laxmi_Rawat जी, जिनसे हमने बहुत सारी बातें करी और उन्होंने अपने लाइफ के बहुत सारे एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करे, जिन्हें सुन के बहुत अच्छा लगा। और ये एक मोटिवेशन भी है लाइफ में कि आप कभी भी कहीं पर भी कोई नई शुरुआत कर सकते हैं, क्योंकि जैसे एज़ पर लक्ष्मी जी, इनकी लाइफ में एक टाइम ऐसा आया कि इन्हें सब कुछ छोड़ना पड़ा, पर उसके बाद फिर इन्होंने एक बार दोबारा से शुरुआत करी, क्योंकि इनके अंदर का कलाकार कहीं ना कहीं जीवित था, जिसकी वजह से ये आगे आई और अभी फिर दोबारा से वही सब काम कर रही हैं। तो मैं इनका बहुत बहुत धन्यवाद करूँगा कि उन्होंने अपना कीमती समय मुझे दिया।
Thank you,
Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं अपने देखने वाले दर्शकों को भी यही बोलूँगा कि प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, जो कि ऐसे मोटिवेशनल लोगों को हम आप तक ला सकें और उनकी इतनी मोटिवेशन की कहानियाँ जो आप तक हम ला सकें, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका एक बार फिर से, और मेरे दर्शकों का भी धन्यवाद।
thank you so much.